हलो गाइज वेलकम तो काजर मेडिया वंस अगेन मैं नेम इस गुलशन जा फ्रेंट्स के ये करनाटका की राउंड टू काउंसलिंग के लिए मॉक अलॉट्मेंट की रिजल्ट पब्लिश हुई है मॉक अलॉट्मेंट जैसे आप लोगों को पता है कि राउंड टू काउंसल काउंसलिंग के लिए जो मॉक अलॉट्मेंट की रिजल्ट होती हूं से पब्लिश की गई है तो देख लेते हैं जान लेते हैं कि मॉक अलॉट्मेंट की क्या इंडिकेशन है कितने रैंक वाले को कॉन कॉंसी सीट मिल सकती है round 2 की final count two round two की final result आएगी 13th of December 2020 के दिन उस दिन क की रैंक के बैसिस पर कौन-कौन से सीट मिल सकती है सबसे पहले बात करते हैं सेंट जॉन मेडिकल कॉलेज जो राउंड टू की अलॉट्मेंट मॉक अलॉट्मेंट के एकॉर्डिंग सेंट जॉन मेडिकल कॉलेज की काटफ गीती है अप टू 10,800 अलॉट्व इंडिया इंसचीट अव मैडिकल सयंस बैंgere की कटफ जा रही है अब 9에 अ दो 16, 2660 म mús रुम्हिय मैडिकल कॉलेज बैंड्लोर की कटफ जा सकती है अप 6TH 1681 वाल इंडिया रेंक BGS Global Institute of Medical Science Bangalore की cut-off जा सकती है अप्टू 17584 ओल इंडिया रेंक किम्स बैंगलोग की cut-off जा सकती है केंपेगोडा की cut-off जा सकती है अप्टू 20535 वाल इंडिया सकती है अप्टू 18,000 sorry 20,091 ओल इंडिया रेंक महादेवप्पा रामपुदा Medical College Kalaburgi की cut-off जा सकती है अप्टू 18,548 डॉक्टर भीया रंबेटकर Medical College Bangalore की cut-off जा सकती है अप्टू 21,641 आकास इंस्टूट अप्टूट अप्टू की cut-off जा सकती है अप्टू 19,211 MVJ Medical College and Research Hospital Bangalore की cut-off जा सकती है अप्टू 22,681 ओल इंडिया रेंक सुभाइया Institute of Medical Science Shimoga की cut-off जा सकती है अप्टू 19,658 फार्दर मुला Institute of Medical Science and Research Mangalore की cut-off जा सकती है अप्टू 22,073 ओल इंडिया रेंक AJ Shethi AJ Institute of Medical Science Mangalore की cut-off जा सकती है अप्टू 19,453 दॉक्सपोर Medical College Hospital and Research Center Bangalore की cut-off जा सकती है अप्टू 29,729 शुनिवासा Institute of Medical Science and Research Center Mangalore की cut-off जा सकती है अप्टू 19,840 छा सकती है अप्टू 22,935 लार्दर इंडिया रेंक अप्टू 22,935 लांडिया रेंक तक अलामीन Medical College की cut-off जा सकती है अप्टू 23,902 लांडिया रेंक तक S. निजलिंगपपा Medical College and Research Center बगल कोट की cut-off जा सकती है अप्टो 23,318 ओल इंडिया दैंग तक स्रीदेवी इंस्टूट अफ मेडिकल साइंस तुम्कूल की cut-off जा सकती है अप्टो 24,823 ओल इंडिया दैंग तक शामनुरू शिवशंगर अप्पा SSIMS दवन गिरे की cut-off जा सकती है अप्टो 24,440 ओल इंडिया दैंग तक कनाचूर इंस्टूट अफ मेडिकल साइंस एंड रिसर्च सेंटर मैंगलोर की cut-off जा सकती है अप्टो 24,506 ओल इंडिया दैंग तक के वेंके ट्रमाना गोड़ा मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल सूलिया के वी जी सूलिया की cut-off जा सकती है अप्टो 26,236 ओल इंडिया दैंग तक शुरी बस्वेश्वादा मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल चित्र दुर्ग की cut-off जा सकती है अप्टो 26,718 ओल इंडिया दैंग तक नवोडिया राइचूर की cut-off जा सकती है अप्टो 27,435 ओल इंडिया दैंग तक यह थी वहां के जो सस्ते कॉलेज जेंग जिनकी फीज 10,00,000 पर एंदम है अप्रॉक्सिमेटली 10,00,000 पर एंदम है उनकी cut-off जो mock allotment के according आई है round 2 की mock allotment के according mock allotment से मतलब आपको मैंने पहले भी बताया है कि यह जस्ट एक indication है यह final result नहीं है यह indication है जो यह दर्शाती है कि round 2 की final result आईगी उसमें chances है कि किस rank वाले को कौन-कौन सी college मिल सकती है हाला कि जो mock allotment होती है उसके बाद final result में थोड़ी differences देखने को मिलते हैं probably इसमें और थोड़ी सी positive shift आपको देखने को मिल सकती है जब final result publish होगी इस result को यह देखकर बिल्कुल ना समझें कि आपको यही college मिल रही है 13 दिसंबर 2020 के दिन जब आपके final result आएगी तो mock allotment के बाद जो final result आती है उसके बीच का difference यह होता कि थोड़ी सी और positive shift देखने को मिलती है तो chances हैं कि जो colleges आपको allot हुए हैं उससे एक college और उपर की तराफ आप बढ़ सकते हो एक दो college उपर की तराफ आप बढ़ सकते हो final allotment में तो यह थे जो वहां के 982,000 fees structure वाले जो सस्ते colleges थे बच गए 4 colleges जो महंगे colleges हैं उनकी cut off क्या जा सकती वो भी देख लीजे खाजा बंदे नमाज institute of medical science गुलबर्गा की cut off जा सकती है up to 66,020 sdm college of medical science and hospital धारवार की cut off जा सकती है up to 1,3,164 all इंडिया देंक आधी चुन्चुनगिरी institute of medical science बेलूज की cut off जा सकती है up to 1,17,069 all इंडिया देंक और देनन सागर जो इसी बार add हुई है उसकी cut off जा सकती है up to 1,62,470 all इंडिया देंक तो यह जो मैंने बताया जैसा मैंने आपको पहले बताया फिर से एक बार दोहरा देता हूं कि यह actual cut off नहीं है यह एक justic indication है कि mock allotment के according आपको कौन कौन से colleges मिल रहे हैं आपकी rank पे कौन से colleges मिल सकते हैं हलाकि यह final result नहीं है final result 13th of December को पब्लिश होगी जिस दिन आपको actually में पतत लगेगा कि आपको actually में कौन से seat मिली है कौन से college में seat मिली है एक बार जिर 13 तारीक को 13 December को जब final result आ जाएगी approximately 4 बार तक result publish हो जाएगी तो 4 बार तक में जब भी result publish होती है आपको check करना है और result के आने के बाद आपको के यह की office में जाकर कर रिपोर्टिंग करनी है इसके बाद की जो information है वो notification दी जाएगी उस notification के लिए आप regular website पर बने रहें करनाटका की website पर बने रहें kea.kar.nic.in और जो भी information जो भी notification publish की जाती है उसके recording आपको आगे की कारवाई करनी है इस वीडियो में फिलाल इतना ही second round होने के बाद mop up round होगी mop up round यू तो last year तक जो हुआ करती थी वो offline हुआ करती थी मगर this time there is no guarantee कि यह offline होगी या online होगी we hope कि इस बार की counseling offline हो जिससे की cut off और थोड़ी नीचे आए और जो एक्छू के students है करनाटका की cut off में लेने के लिए उनको उनकी seat मिल सके और उनके साथ जो authentication हो वो कोई queries पूछ नहीं हो इस्ट्रे वेकंसी कैसे conduct होती है इस्ट्रे वेकंसी में कौन-कौन से colleges में seat रहते हैं इस्ट्रे वेकंसी में क्या budget जाती है किस college की कितनी seat है उसकी procedure क्या है लिंक किस तरीके से होती है इन सभी बातों के लिए भी आप दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हो आप हमसे सारी जानकारी पास सकते हो थैंक्यू सुमच